दोस्तों ओम नमः शिवाय। दोस्तों रोजाना अपना rashifal देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन की बेल को दबा करके सेलेक्ट ऑल कर लें। Dhanu राशि वालों, बेटा अब रिद्धि सिद्धि के दाता भगवान श्री गणेश और धन की देवी मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से 6 दिसंबर से 12 दिसंबर यानी कि दिसंबर माह के इन पूरे सात दिनों के अंदर आपको पूरे 10 लाख की गड्डी मिलेगी। जा दोस्तों, ये राज की बात किसी को पता नहीं, समय बहुत कम है, बाद में मत कहना कि हमें मिला नहीं। वीडियो को आज पूरा देखें, सारे काम छोड़कर वीडियो पूरा देखें, क्योंकि यह बात धन प्राप्ति की बात है। किस प्रकार आपको इन सात दिनों में 10 लाख की गड्डी मिलने वाली है, किस प्रकार धन की प्राप्ति आपको होने वाली है, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको वही बताएंगे। तो दोस्तों समय आपके लिए किस प्रकार रहेगा वीडियो में वही जानेंगे कि किस प्रकार भगवान गणेश माता लक्ष्मी की कृपा इन सात दिनों में आपकी राशि वालों पर हो गई है। क्योंकि आपकी जानकारी के लिए बताते हैं, इन सात दिनों में बुधत्य योग, गज केसरी योग, धन लक्ष्मी प्राप्ति योग, महालक्ष्मी योग, राजयोग और धन योग जैसे बहुत ही शुभ योग बन रहे हैं, जिसमें आपको बड़ा धन लाभ होना ही होना है। परंतु यह बड़ा धन लाभ किस प्रकार होगा, कैसे होगा, इस वीडियो के माध्यम से वही जानेंगे। और साथ ही साथ कुछ जरूरी बातों के बारे में भी इस वीडियो में आपको बताएंगे, कुछ सावधानियों के बारे में बताएंगे, जिससे कि आपको इस समय का पूरा लाभ मिल सके। तो दोस्तों पूरा वीडियो देखें। या दोस्तों वीडियो को आगे शुरू करें, सबसे पहले तो आप लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट्स बॉक्स में जय श्री गणेश जय मां लक्ष्मी अवश्य लिख दें, जिससे भगवान गणेश माता लक्ष्मी समस्त मनोकामनाएं आपकी पूर्ण करें। तो चलिए बात करते हैं किस प्रकार आपकी राशि वालों के लिए रहेगा 6 दिसंबर से 12 दिसंबर यानी कि सात दिनों का यह महत्वपूर्ण समय। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि रिद्धि सिद्धि के दाता भगवान गणेश और धन की देवी माता लक्ष्मी की कृपा से आपके लिए यह समय धन प्राप्ति का समय रहने वाला है। सबसे पहले तो आप यह बात ध्यान रख लें, यह समय आपके लिए आर्थिक स्थिति को मजबूत करने वाला रहेगा, क्योंकि इस समय में आपके लिए राजयोग और गजकेसरी योग, धन लक्ष्मी प्राप्ति योग है। तो इस समय का आपको लाभ उठाना है। जो भी आपको धन प्राप्ति का अवसर मिले उसे हाथ से नहीं जाना देना है। और आपको बता दें कि इस समय जो भी ग्रहों में परिवर्तन होंगे आपके लिए लाभकारी रहेंगे, क्योंकि योग ही ऐसे बन चुके हैं।
अब आपके लिए जो भी ऐसे कार्य थे जो बनते बनते बिगड़ जाते थे, वे भी अब भगवान गणेश और माता लक्ष्मी की कृपा से बनने लगेंगे। और सबसे बड़ी बात आपके लिए जो यह समय रहेगा, नौकरी से संबंधित तो बहुत ही अच्छा समय रहेगा। नौकरी से संबंधित का मतलब यदि आप नौकरी प्राप्ति की चाह रखते हैं, मन चाहे नौकरी आपको प्राप्त हो सकती है इस समय में, परंतु आपको प्रयास अपना रखना होगा। आपने क्या इंटरव्यू दिया है तो आपको इंटरव्यू के सकारात्मक परिणाम इस समय में प्राप्त होंगे और ऐसे भी योग बनेंगे कि आपको नौकरी प्राप्ति के लिए इंटरव्यू भी देना पड़ सकता है। तो आप बस तैयार रहें समय का लाभ उठाने के लिए। और यदि आप पहले से ही नौकरी करते हैं तो नौकरी में प्रमोशन के योग हैं, वेतन वृद्धि हो सकती है आपकी। और साथ ही साथ यदि स्थान परिवर्तन को लेकर कोई आप योजना बना रहे हैं तो आपका नौकरी से संबंधित जो स्थान परिवर्तन है, मनचाहे स्थान परिवर्तन भी हो जाएगा, निराश होने की आवश्यकता नहीं है। और साथ ही साथ यदि आप बिजनेस व्यापार करते हैं तो इस समय में बिजनेस व्यापार में आपको दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की देखने को मिलेगी। बिजनेस आगे बढ़ेगा, चारों तरफ से लाभ मिलेगा आपको, बशर्ते आप अपने बिजनेस व्यापार में लगनशील रहे, पूर्ण रूप से समर्पित रहें। और एक सावधानी छोटी सी यह रखें कि अपने सीक्रेट्स किसी को ना बताएं। आप जो भी आप करना चाहते हैं या कर रहे हैं या जो करेंगे, कुछ ना बताएं, चुपचाप अपने कार्य के प्रति लगी रहें। सबके लिए नियम है ये। आपके पीछे होने का सबसे बड़ा कारण यही है कि आप अपनी मन की बातें, दिल की बातें और लोगों को बता देते हैं कि हम ये करना चाहते हैं, हम ये कर रहे हैं, हम वो कर रहे हैं। तो इससे क्या होता है कि आपकी बातों पर लोग गौर कर कर उस पर अमल कर लेते हैं और आप अमल नहीं कर पाते तो आप पीछे रह जाते हैं और वो लोग आपसे आगे निकल जाते हैं। तो आपके पीछे रहने का यह भी एक कारण है कि आपको गाना बजाना नहीं है, चुपचाप अपने कार्य के प्रति लग जाना है। फल की चिंता ना करें, क्योंकि फल तो आपको शुभ ही प्राप्त होंगे, आपके हित में ही जाएंगे। इसके लिए आपको अपने मन में दृढ़ निश्चितता रखनी होगी। तो निराश होने की आवश्यकता नहीं है, अपने कार्य के प्रति लगनशील रहें। और सबसे आपको बता दें एक बात कि यह समय आपके लिए प्रेम संबंधों के लिए तो बहुत अच्छा समय साबित होगा। यदि आप किसी से प्रेम करते हैं, अपने प्रेम का इजहार करना चाहते हैं तो कर दें, आपके पक्ष में ही जाएगा जो भी फैसला होगा। और अविवाहितों के लिए भी यह समय अच्छा साबित होगा। विवाह से संबंधित अच्छे प्रस्ताव उनके घर में आएंगे।
और एक अच्छे जीवन साथी का चुनाव कर पाएंगे। वो मन चाह प्रेम मिलेगा, यूं कहें तो प्रेम संबंधों के लिए समय अच्छा रहेगा। घर परिवार में भी खुशनुमा वातावरण रहेगा। घर परिवार में यदि किसी प्रकार की कोई अनमन चल रही है, वह अनमन दूर होगी और पुनः प्रेम बढ़ेगा घर परिवार में। यदि सगे संबंधियों से कोई झगड़ा चल रहा है, अपने रिश्तेदारों से किसी भी प्रकार का, तो ऐसे योग बनेंगे कि आपसे प्रेम बढ़ जाएगा और वह झगड़ा भी समाप्त हो जाएगा। आपस में मिलजुल कर रहेंगे सब लोग। और आपको बता दें कि जो लोग संतान प्राप्ति के इच्छुक हैं या किसी कारण से उनको संतान प्राप्ति का सुख प्राप्त नहीं हो रहा, तो इस समय में संतान प्राप्ति का सुख भी प्राप्त होने वाला है। उनको संतान प्राप्ति का सुख प्राप्त होगा। इतना अच्छा समय, किलकारियां गूंजेगी घर में, घर परिवार में आपको मिठाई बांटनी पड़ जाएगी। इतना अच्छा समय रहेगा, निराश ना हो आप। और साथ ही साथ आपको बता दें, संतान की तरफ से आपको कोई शुभ समाचार मिल सकता है। शुभ समाचार का मतलब कि जो आपकी संतान है कुछ ऐसा करेगी कि जिससे आपका नाम रोशन होगा। कुछ भी करे आपका नाम रोशन होगा। करियर से संबंधित संतान को अच्छा लाभ मिलेगा इस समय में। और जो लोग विदेश में जाकर नौकरी या पढ़ाई करने का सपना देख रहे हैं, तो वह सपना इस समय पूरा हो जाएगा। विदेश में जाने का आपको अवसर प्राप्त होगा। बिजनेस व्यापार से संबंधित भी समय आपके लिए शुभ मंगलकारी रहेगा। ग्रह नक्षत्रों में जो परिवर्तन होंगे आपके लिए एक अच्छे धन प्राप्ति का निर्माण करेंगे इस समय में। और साथ ही साथ आपको बता दें, जो लोग नया वाहन खरीदना चाहते हैं उनको वाहन सुख की भी प्राप्ति होगी। नया मकान खरीदना चाहते हैं तो मकान भी खरीद सकते हैं इस समय में। और साथ ही साथ प्रॉपर्टी में निवेश करना चाहते हैं तो प्रॉपर्टी में निवेश करना भी उनके लिए फायदेमंद साबित होगा। तो प्रॉपर्टी संबंधित समय तो बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए। और साथ ही साथ जो लोग शेयर मार्केट से जुड़े हैं उनके लिए भी समय अच्छा रहेगा। और आपको एक बात और बता दें कि आपको कामयाब होना है तो गलत संगति का साथ छोड़ देना आप। कामयाब का मतलब आपको अपने जीवन में कुछ करना है, आगे बढ़ना है तो गलत संगति का साथ छोड़ दें। गलत संगति में यदि कोई मदिरा पान करता है आपका दोस्त, मांस, मछली, अंडा, इन सब चीजों का त्याग कर दें। कुछ समय के लिए तो करके देख लें आप। यदि कामयाब होना है, कुछ समय के लिए गलत संगति का साथ छोड़ देंगे तो आपके लिए ऐसा करना लाइफ चेंजिंग साबित हो जाएगा यूं कहीं।
कर कर देख लें, ज्यादा समय नहीं, कुछ समय के लिए करके देख लें। यदि गलत संगति के साथ कुछ समय के लिए छोड़कर देखते हैं और आपको लाभ मिलता है तो फिर आपको गलत संगति में जाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जो हमने कह दिया है वह पत्थर की लकीर साबित होगी आपके लिए। गलत संगति का साथ छोड़ दें आप, अगर कामयाब होना है आपको अपने जीवन में। फिर देखना किस प्रकार निराशा के बादल आपके जीवन से हट जाते हैं और आपके जीवन में सब मंगल ही मंगल होगा फिर। और साथ ही साथ आपको बता दें कि वाहन भी आपको सावधानी पूर्वक चलाना है इस समय, किसी भी प्रकार की आप दुर्घटना से बच सकते हैं। बिजली के उपकरणों से दूरी बनाकर रखें इस समय में, आपके लिए अच्छा रहेगा। और साथ ही साथ बात अगर स्वास्थ्य की करें तो दोस्तों स्वास्थ्य के सितारे आपका भरपूर साथ दे रहे हैं इस समय में, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा आपका। यदि किसी कारण से आपको कोई बीमारी है या पिछले कुछ समय से किसी बीमारी से ग्रस्त हैं तो आपको निराश होने की आवश्यकता नहीं है। नियमित उपचार करवाएं अपना, आयुर्वेदिक चीजों का अधिक से अधिक सेवन करें और स्वस्थ रहने के लिए प्रतिदिन सुबह जल्दी उठकर योगा करें, सैर करें, प्राणायाम करें, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। चिंता मुक्त रहें, प्राणायाम करें, योगासन करें, आप रोग मुक्त रहेंगे। सकारात्मक सोचें। तो दोस्तों हमने आपको इस वीडियो के माध्यम से भगवान गणेश और माता लक्ष्मी की कृपा से किस प्रकार यह समय रहेगा आपको बताया। वैसे तो यह समय आपके लिए अच्छा समय साबित होगा, जिस प्रकार बताया समय उसी प्रकार साबित होगा, परंतु जिस प्रकार कुछ सावधानियां बताई हैं उन सावधानियों को भी अवश्य रखना है, तभी आपको लाभ मिलेगा। और दोस्तों इस समय में संभव हो सके तो आप गरीब और जरूरतमंद लोगों की मदद करें, जितना आपसे बने, श्रद्धा सामर्थ्य के अनुसार अन्न धन वस्त्र जो भी आपसे बने जरूर गरीब और जरूरतमंद लोगों की मदद करें, क्योंकि इससे क्या होगा, इससे आपका ही भाग्य चमकेगा। जितना आप गरीब और जरूरतमंद लोगों की मदद करेंगे उतना ही भगवान गणेश और माता लक्ष्मी आपसे प्रसन्न भी रहेंगे। तो किसी न किसी रूप में मदद जरूर करें, क्योंकि इससे आपका ही भाग्य उदय होगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगली इसी प्रकार की वीडियो के साथ, जब तक के लिए धन्यवाद। जय मां लक्ष्मी, जय श्री गणेश।